बेस थ्योरम से था वो सर मैं ग्रुप पे शेयर कर देता हूँ अर्जुना वाले पे।
हाँ भेज दीजिए इनको, भेज दीजिए GATE वाले में, अर्जुना में ही, तो इनको समझ आ जाएगा, है ना। चलिए नेक्स्ट आते हैं, तो किनका डाउट है नेक्स्ट जो पर्सनली मुझे भेजा है? हाँ जी मिहिर तुम्हारा है ये 89 और 41 है। अच्छा इसकी आवाज़ नहीं आ रही है, लिख रहा होगा। अमन बताइए आपका क्या क्वेश्चन है, और किसी का क्वेश्चन है?
सर मेरा है।
कहाँ है बताइए।
भेजा तो है।
अच्छा एक मिनट, तो रुको रुको एक मिनट। अच्छा ये कह रहा है आवाज़ नहीं जा रही, ये पता नहीं कुछ बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है, आवाज़ नहीं जा रही है उसकी, है ना। तो ठीक है चलो एक मैं तुम्हारा कर देता हूँ, इसका है कि चला गया वो? अच्छा मिहिर
नहीं है।
नहीं है ना, चलो तुम्हारा कर देता हूँ फिर सॉल्व में। देखो इसमें क्या है कि आप ये पूछ रहे हो कि जो curve y is equal to x square है और y is equal to x sine x plus cos x, ठीक है।
सर वो नॉर्मली कोई भी पोलिनोमियल का रहता है तो उसका ग्राफ तो बन जा रहा है और उसका रियल रूट से सभी फाइंड कर ले रहे हैं, लेकिन ये साइन उइन आ जाता है ना उसके साथ में ऐड में या फिर मल्टीप्लिकेशन में, तो वो तो अजीब।
देखो ये वै, वैसे ही क्वेश्चन है, हाँ जैसे एक क्वेश्चन और आज ग्रुप में किसी ने पूछा था ना, I think वो शशांक ने पूछा था, वो फोर एक्स स्क्वायर वाला, four x square minus two sine x plus cos x type का क्वेश्चन जो था। तो इसमें क्या आपसे पूछ रहा है कि इन दोनों कर्व के बीच कितने कॉमन पॉइंट है, यही पूछ रहा है। तो इसका मतलब ये पूछना चाह रहा है कि x square is equal to x sine x plus cos x के पास कितने सॉल्यूशन है, यही पूछना चाह रहा है।
हाँ।
तो अगर मैं इसको लेफ्ट में बुला लूं तो x square minus x sine x minus cos x बराबर जीरो के पास कितने सॉल्यूशन है। तो हमें ये जानना है कि इस इक्वेशन के पास कितने सॉल्यूशन है, उससे ये पता चल जाएगा इसके पास कितने सॉल्यूशन है, उससे ये पता चल जाएगा कि ये दोनों कर्व कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये चीज है। तो अभी के लिए इसका कुछ नाम दे दो, मान लो एच एक्स है, तो मुझे बताओ एच एक्स का रफली ग्राफ ड्रॉ कर लो, उससे काम हो जाएगा। हालांकि एक्स स्क्वायर है ना डोमिनेटिंग, यहाँ एक्स है एक्चुअली, तब भी फिर भी देखो एक ग्राफ बना के देख लो। एच डैश एक्स क्या आएगा बताओ, प्रोडक्ट रूल लगाओ इसमें, मैं एच एक्स का रफली ग्राफ बना दूंगा, उससे काम हो जाएगा, ठीक है। देखो
Two x minus x cos x.
इतना ही है बस। तो x कॉमन ले लो, हाँ इतना ही होगा एक्चुअली, टू माइनस है ना, बाकी कट जाएगा।
नहीं हो
अब बताओ अगर इसको मैं जीरो पुट करूं, एच डैश एक्स को अगर मैं जीरो पुट करूं तो एक्स की वैल्यू क्या होगी? टू माइनस कॉस एक्स कभी जीरो हो सकता है?
नहीं, वो तो वन और थ्री हो सकता है।
मतलब ये पॉजिटिव है हमेशा, है ना, तो यहाँ एक्स ही जीरो होगा, तो मतलब इस फंक्शन के पास एक ही क्रिटिकल पॉइंट है, यही ना, कि this function has only one critical point.
हाँ।
चलो अब चलो फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट लगा लेते हैं। So minus infinity plus infinity, अगर x जीरो से इन्फिनिटी में है तो एफ डैश एक्स का साइन क्या होगा, मतलब एच डैश एक्स का साइन क्या होगा?
पॉजिटिव।
सो ये पॉजिटिव रहेगा और नेगेटिव है तो नेगेटिव रहेगा। इसका मतलब जीरो जो है वो क्या है, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा या पॉइंट ऑफ मिनिमा,
मिनिमा।
क्योंकि नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है। सो ये लोकल मिनिमा का पॉइंट है। और माइनस इन्फिनिटी से जीरो में फंक्शन डिक्रीजिंग है, जीरो से इन्फिनिटी में इंक्रीजिंग है, है? सो तो यहाँ से है ना, कोई अगर लिंक भेजे, मांग भेज देना अगर डाउट क्लास का मैंने नहीं भेजा है, ठीक है। तो देखो ग्राफ बन गया ना रफली। ये कहना चाह रहा है कि अच्छा जीरो में फंक्शन की वैल्यू कितनी है, what is the value of h x at zero, मुझे बताओ। ये एच था तुम्हारा, so what is value of function at zero?
one one.
हाँ माइनस वन, ठीक है ना।
हाँ, माइनस वन।
सो ये इसका ग्राफ है, लो। सो यहाँ एक्स स्क्वायर डोमिनेटिंग टर्म है, तो ये इससे बहुत ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और ग्राफ इसने क्या कहा कि माइनस इन्फिनिटी से जीरो में डिक्रीजिंग है, जीरो से इन्फिनिटी में इंक्रीजिंग है, और जीरो वैल्यू माइनस वन है, जिसका मतलब दो सॉल्यूशन है। So this has two real solution, तो this has two real solution and that's why कि this two curve have two common point. तो इन दोनों के पास टू कॉमन पॉइंट है इस कर्व के पास, ठीक है। So this curve has two common point, ठीक।
सर ऐसे ऐसे क्वेश्चन और भी आ रहे हैं जैसे जिसमें साइन उसके साथ ऐड हो, हमेशा देख रहा हूँ पीवाईक्यू में दो तीन क्वेश्चन है हर ईयर।
हम्म
तो इसके मतलब इसका पूरा कॉन्सेप्ट कैसे क्लियर करें? ये तो ठीक है, ये हो गया।
<laughs> हाँ वही रफली ग्राफ से ही कोशिश करना है, क्योंकि आ, वैसे नहीं बता पाओगे ना, हम एनालिटिकली सॉल्व नहीं कर सकते, जैसे बाई हैंड सॉल्व नहीं कर सकते। या तो तुम आजकल बहुत सारे ग्राफ ऐप्स आ गए हैं जिसमें ग्राफ बना के दिखाता है, गूगल पे भी करोगे तुम्हें ग्राफ बना के दिखा देगा, इसका ग्राफ और इसका ग्राफ बना के दिखा देगा, बता देगा कितने पॉइंट पे कट रहा है। तो वो तो अभी तुम्हारे पास टेक्नोलॉजी इतना है कि इजीली बता देगा, लेकिन हमें बाई हैंड सॉल्व करना है एग्जाम में, तो बाई हैंड सॉल्व करने के लिए हमें रफली ग्राफ स्केच करना होगा। तो हम ऐसे नहीं बता सकते ना कि इसके पास कितने सॉल्यूशन है, मुश्किल है बताना। अभी मैं बस बता कि एक सॉल्यूशन है, वो क्या है वो नहीं बताया मैंने एक्चुअली। दो सॉल्यूशन हमने कहा कि टू सॉल्यूशंस है इसमें, बट वो टू सॉल्यूशंस क्या है आई डोंट नो. वो इतना आसान नहीं है निकालना, मतलब आसान नहीं, बाई हैंड इम्पॉसिबल टाइप का है। उसके कोड लिखना पड़ेगा तुम्हें या कोई कंप्यूटेशनल टूल यूज करना पड़ेगा, न्यूमेरिकल एनालिसिस हो गई, इसीलिए न्यूमेरिकल एनालिसिस आया हुआ है। न्यूमेरिकल एनालिसिस का क्या एग्जिस्टेंस है जो सब्जेक्ट है, इसीलिए तो है कि जो क्वेश्चन एनालिटिकली सॉल्व नहीं किए जा सकते थ्योरेटिकली, उसको तुम अप्रोक्सीमेट कर लो, कैलकुलेट कर लो, है ना। बहुत सारे टेक्निक्स बताए गए हैं, सिम्पसन्स रूल्स या ये सब जितने सारे बाइसेक्शंस रूल्स हैं, बहुत सारे रूल्स हैं जिसके थ्रू आप अप्रोक्सीमेट या उस तरह से सॉल्यूशन डिसाइड करते हो, ठीक है। तो ऐसे ही करना पड़ेगा। तो इसका लॉजिक ये है, प्रैक्टिस करके आपको समझ आया। जैसे मुझे कैसे समझ आया, तो मैंने कोशिश किया वैसे आया। तो आपको रफली ग्राफ स्केच करने की कोशिश करनी है, ग्राफ स्केच कर लोगे काम हो जाएगा। उसमें बस ये देखना है कहाँ मैक्सिमा, कहाँ मिनिमा, कहाँ इंक्रीजिंग, कहाँ डिक्रीजिंग, उस पॉइंट वैल्यू फंक्शन ही क्या है, तो रफली स्केच करना है, उससे काम हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, तो मुझे कुछ सोचना ही नहीं है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, इसको मिहिर के क्वेश्चन कर देता हूँ, इसका आवाज़ नहीं आ रहा है, ठीक है ठीक है, तुम्हारी आवाज़ नहीं आ रही, ठीक है, हाँ हाँ अब आ रही है, अच्छा।
हेलो सर सर अब आ रही है सर मैं।